हलो स्टुडेंट्स, बच्चों, मैं सेल्फ डॉक्टर राकेश रोसिया, सीनियर बोटनी एजुकेटर इन कानपूर सेंटर आने के 20 सालों से बलकि बाद जादा ही हो गया, बोटनी मैं बच्चों को पढ़ा रहा हूं, नीट के बच्चों को, तो यहां भी सेंटर इस साल इस बार जो है कुछ फैमलीज एड़ होई और उन फैमलीज में चार फैमली एड़ हूई हैं, तीन फैमलीज पुरानी हैं प्लांत्स में मार्फलाजी वेले चैक्टर में हैं आपके तो जो चार फैमिली जो एड हुई है उन चार फैमिली में एक है आपकी मालवेसी फैमिली एक है आपकी क्रूसीफेरी फैमिली एक है स्ट्रेसी यानि कमपोजिटी और एक फैमिली आपकी मोनोकॉट की है उसका नाम है ग्रैमनियो पोईसी ठीक है ना ये चार फैमली एड़ हुई है इंपोर्टेंट भी है नई चीछ जब कोई एड़ होती है एक्जाम में तो उससे कोशन मोस्ट पैबली आता ही आता है तो आज बच्चों हम आपके सामने जो है मालवेसी फैमली के बारे में डिसक्सन करने जा रहे हैं तो आईए जरा मालवेसी फैमली की बात करते हैं हम लोग जो मालवेसी फैमली है हम लोग जो है मालवेसी फैमली के बारे में आपसे बात करते हैं और देखे जरा आप लोगों पढ़ा होगा जो मालवेसी फैमिली है ये मालवेसी फैमिली का एक नाम और है इसका कॉटन फैमिली ठीक है ना इसका एक नाम और है कॉटन फैमिली ठीक भई एक बात ये दूसरी बात जरा सुनिए बच्चो इस फैमिली को हम लोग जब भी जब भी हम लोग फैमिली के बारे में आपसे डिस्क्रस करें किसी भी प्लांट की आप फैमिली के बारे में पढ़ें तो कुछ important बात होती है वो हम लोग पढ़ेंगे कुछ इसकी ट्रिक्स हम आपको बताएंगे जिससे लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल दबा दें ठीक है वाई जैसे सब लोग बोलते हैं वैसे मैंने भी हम कुछ है ज्यादा तर हम डाइग्रेमेटिक आपको समझाएंगे तो आपको समझने में और याद करने में आपको बहुत आसानी रहेगी लेगिन ज़रा कुछ सु प्लांट के बारे में आप स्टेडी कर रहे हैं तो वो कैसा प्लांट है तो सबसे पहले हम बात करेंगे आपसे ये प्लांट जो है किस तरह का प्लांट है इस फैमिली के जो प्लांट है वो आपके एन्वल्स प्लांट होते हैं एन्वल्स का मतलब होता है एक वर्सी जिनका कुछ plants जो हैं वो binyal plants होते ठीक है ना। कुछ है जो होते हैं इसमें binyls होते हैं यानि कि d powerful पहुदे और कुछ जो हैं इसमें से होते हैं perityals, perityals का मतलब होता है वह वर forms पहुदे ठीक है ना, एक दो point पहले ये note करो, animals होते हैं, binyals होते हैं, पेरिनियल सोते ठीक है ना इसी में बच्चों एक प्लांट है बड़ा इंपोर्टेंट पूछा जाता है सवाल और उस प्लांट का नाम है गौसी पियम ये जो गौसी पियम प्लांट है इससे हमको कौटन मिलता है बेस्ट कौालिटी का कौटन मिलता है गौसी पियम है ये और ये गौसी पिम से हमको बिस्ट क्वालिटी का प्रेडियू साट become प्रोडियूस बेटर क्वालिटी ओफ बेटर क्वालिटी better quality better quality of cotton ठीक है न इसी लिए इसको हम लोग क्या कहते है cotton family कहते है ठीक है न जब भी आप किसी plant family के बारे में पढ़ें सबसे पहला point आप habitat वो plant है कैसा annual है, bainial है, perennial है और उसके बारे में पहले आप पढ़ेंगे उसके बाद अब क्या करना हम लोग को हम लोग जब भी plant के study करते हैं आप कभी NCRT पे गौर करिए तो जब भी आप plant के study करेंगे तो आपको सबसे नीचे से सुरू करना है जमीन के अंदर से बाहर आना है समझ गया ना मेरी बाद मतलब कहने का पहले root के बारे में पढ़ेंगे उसके बाद हम stem के बारे में पढ़ेंगे फिर हम लोग leaf के बारे में पढ़ेंगे leaf के बाद फिर हम आएंगे flower में flower का arrangement यानि के inflorescence के बारे में पढ़ेंगे फिर हम लोग flower पे आएंगे flower के parts पर आएंगे कैलिस करोला, इंडोसियम, काइनेसियम और flower के बाद fruit पर आएंगे पहले full फिर फल समझ गया भाई? ठीक है रहा fruit के बाद हम लोग पढ़ेंगे seed के बारे में पढ़ेंगे fruit के अंदर जाएंगे तो seed यह हमारा sequence है यह family पढ़ने का sequence है यह हमेशा ऐसे ही रहेगा तो आईए जरा बच्चो सबसे पहले हम आपसे बात करें root के बारे में ठीक है न? देखिए जरा root के बारे में आपसे बात करें तो चुकि यह dicot plant है तो dicot plant हमेशा याद करेंगे हम लोगों ने पढ़ा है इसके बारे में TRS TRS का मतलब tap root system tap root system इसमें पाये जाता है dicot plant है और dicot का यह खास character भी है ठीक है भाई? तो देखिए जरा यह हो गया तुमारा tap root system ठीक है न? root के बारे में बात हो गई? अब देखो भाई system के बारे में जरा आप से बात हो जाए तो इसका जो system होता है कैसे याद करेंगे हम लोग इसके system के बारे में पहली बात तो इसका system जो होता हो इरेक्ट होता है फिर देखे साब इसका system जो होता हो ब्रांच्ट होता है और इसका stem जो होता है वो cylindrical होता है ठीक है ना इसका stem जो कैसा होगा बताओ cylindrical होगा और बच्छो इसके इसमें जो है कुछ plant के stem होते हैं वो micellaginous होते ठीक है ना and and also and also micellaginous ठीक है भाई micellaginous एक point यह हो गया ठीक है भाई तो देखे जरा हम लोगों ने root के बारे में पढ़ा stem के बारे में पढ़ा अब हम लोग बात करेंगे आप से leaf के बारे में तो जो इसकी leaf होती है वो stipulate होती है जाने कि stipule present होते हैं leaf में जब stipule present होंगे तो बोलेंगे stipulate अगर absent है तो क्या बोलेंगे x stipulate और इसकी leaf जो है alternate पर होती है alternate मतलब समझ गये ना arrangement जो था पोजिट नहीं था एक फिर एक फिर एक इस तरह से निकलती है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं बताओ alternate ठीक है ना पीटियोल इसमें पाया जाता है तो क्या बोलेंगे पीटियोलेट बोलेंगे मामला dicot का है तो हम लोग बोलेंगे reticulate venation इतने पॉइंट आपको यह चार पॉइंट आपको यहां पर पढ़ने तो देखे जड़ा बच्चों यहां पे जड़ा leaf के बारे में आप से बात करने भाई यह देखे साब leaf के बारे में बात हो गई अब बताओ जड़ा इसकी leaf जो होती है वो कैसी होती ही बताओ stipulate stipulate का मतलब stipule present लीप के एक्सिस में पाई जाते हैं stipules होते हैं पेर में होते हैं फिर देखे जड़ा बच्चों stipulate हो गया फिर देखे यह leaf जो होती है वो alternate होती है यह भी हमने पार्फलोजी में आपने पढ़ा है alternate होती है इसके अलावा जो ये लीफ है ये तुम्हारी होती है पीटियोलेट पीटियोलेट का मतलब जो पत्ती की डंठाल होती है उसको बोलते है पीटियोल अगर पीटियोल प्रेजेंट है तो पीटियोलेट अपसेंट है तो क्या हो गया सेसाइट ठीक है न एंड एंड लास्ट ठीक है भई कैसा होगा बताओ रेटिकुलेट वेनेशन ठीक ये देखे जराओ ये हो गया तुम्हारा मामला लीफ का फिर से देखो जराओ एक हो गया रूट एक हो गया इस्टेम एक क्या हो गया बताओ लीफ ठीक अब इसके बाद जो हम लोग लीफ के बाद आप से बात करेंगे इनफ्लोरिसेंस की तो देखे साब इसका जो इनफ्लोरिसेंस है इसका जो इनफ्लोरिसेंस है ठीक है न ये देखे जराओ ये जो इनफ्लोरिसेंस है इसका वो होता है जरनली रेसिमोस कैसा होता है बताओ generally generally racimos एक पॉइंट ये नोड करो generally racimos ठीक है भाई racimos में हम लोगों ने पढ़ा हुआ है indefinite पढ़ाए न दो तरह का ममला होता है एक होता है तुम्हारा racimos एक होता है तुम्हारा simos जो racimos है आपका उसमें हम बच्चों को याद कराते हैं भाई याद कर लो रिया, रिया का मतलब रेसिमोस, इंडिफिनिट और एक्रोपीटल, समझ गया है न, और उधर तुमारा हो जाता है बेसिपिटल, डिफिनिट और साइबोस, ठीक है, ये तुमारा एक, ये हो गया रेसिमोस, अब ठीक है न, क्या खास बात है जरा वो देखो, खास बात ये है कि इसके फ्लावर में ब्रैक्ट पाया जाता है, तो फ्लावर को हम लोग बोलेंगे ब्रैक्टियेट, पहली बात, ठीक है न, दूसरी बात हम ब्रैक्टियेट के अलावा, ये जो फ्लावर हैं वो होते हैं, एक एक्टीनोमार्फिक ठीक है भई एक्टीनोमार्फिक का मतलब तो जानते हो ना कहीं से भी काटने पर दो बड़ावर भागों में पटी क्या कहलाएगा बताओ एक्टीनोमार्फिक ठीक है ना पिर देखे साब इनके जो फ्लावर होते हैं वो होते हैं तुमारे हरमेफोडाइ ठीक है ना हर्मेफोटोडाइट का मतलब बाइसेक्सवल बाइसेक्सवल का मतलब बोसेक्स औरगेंसार प्रेजेंट क्या हो गया बताओ बाइसेक्सवल ठीक है ना और एक बात तुमको और बहुत अच्छी हम बता दे हमेशा याद रखेगा कभी आपसे गड़बड़ी नहीं होगी देखो भई तुमारे पास जितनी भी फैमिली हैं तुमको बहुत अच्छी ट्रिक बताएंगे केबल दो फैमिली ऐसी हैं जहां पे तुमको यूनिसेक्सवल मिलेगा ठीक है ना एक है तुमारे कुकरवेटेसी जो तुमारे सलेबस में नहीं है एक है तुमारा कमपोजिटी वहाँ तुमको यूनिसेक्सवल मिलेगा लेगिन यूनिसेक्सवल कहा मिलेगा रे फ्लोरेट में डिक्स फ्लोरेट में नहीं मिलेगा डिक्स फ्लोरेट आपका थीक है ना मेरी बात समझ रहूं ना तो बाइ सेक्सवल है अच्छा एक बात और तुमको बता दें कि जितनी भी तुमारी डाइकॉड़ फैमली है वो या तो टेट्रामेरस होंगी या तो पेंटामेरस होंगी आपको ज्यादा तर पेंटामेरस मिलेंगे पांच वाली हर तब ये फ्लावर जो इसका कैसा होगा बताओ पहली बात तो ब्रैक्टियेट होगा अगर ब्रैक्ट है तो ब्रैक्टियेट नहीं ये तो क्या होता है इब्रैक्टियेट और ब्रैक्ट का तुम्हारा सिंबल क्या होता बी आर इब्रैक्टियेट का क्या होता इब्रैक्टिये ठिक अब आईए अब देखिए जराफ फलावर के अंदर जब हम जाएंगे तो फलावर के अंदर जो हम लोग थी चार चीजgili की स्टेडी करते हैं चार चीजरों में एक है कालीक्स, एक है करोला, एक है एंडोसियम, एक है गाइनिसियम इस flower की एक खास बात और गुड़हल की कि इसमें जो है आपके epicalis extra पाए जाता है epicalis is the type of a type of the bright ठीक है न अब देखे मैंने आपको समझाने के लिए मैं आप लोगों के लिए ये flower लेके आया हूँ ठीक है ये flower है है विसकस रोजा साइनेंसिस फैमली है मालवेसी कॉटन फैमली ठीक आप देखे इस flower को जरा ध्यान से देखे जरा इसको इस flower में यहाँ पे ये पैडिसिल है जो ये green color की डंठल निकली ये पैडिसिल है इस पैडिसिल में ये जो structure बना हुआ ये epicalis है इसमें ये जो green वाला structure ये कैलिक्स है और ये जो red वाले structure है कॉरोला है ये endosium है उपर टॉप पर जो है इसमें gyinesium है ये flower है इसके बारे में हम लोग पहने जा रहे है ठीक है भई तो देखे जरा इस flower में epicalis, calis, corolla, endosium, gyinesium तो हम लोग पूरा detail में लिखने की बजाए हम लोग diagram से पढ़ेंगे ये हाथ में मेरे flower है इसमें आपको समझाते चलेंगे ठीक आईए जरा तो देखे जरा बच्चो सबसे पहले हम जो है आपको flower बना के दिखाते हैं आप जरा देखिए बच्चो हमारे यहाँ पर जो है ये देखे जरा मैंने green color से यहाँ पर ये देखे जरा कैलिक्स मैंने बनाई ठीक है भाई ये देखे जरा ये कैलिक्स है एक मिनट और ये जो है ये देखे जरा ये जो है ये कैलिक्स है और ये कैलिक्स जो होते हैं ध्यान देना जरा ये पांच होते हैं और सब के सब आपस में जुड़े होते हैं और इसी के बेस में इसी जगए पर इसके बेस में यहाँ पर होते हैं एपिकैलिक्स इनका एपिकैलिक्स का नंबर जो है वो होता है फाइफ टू सेवेन ये देखे ज़रा यहाँ पर आप देखे ज़रा मेरे इसका नाम है कैलिक्स ठीक है ना अब देखे कैलिक्स के बाद हम आपसे बात करते हैं कुरोला की ठीक आप देखे जरा बच्चों यहां पर कुरोला जो है वो है तुम्हारे पांच ठीक देखे साथ एक ये है इस तरह से मैंने एक बनाया एक देखे ये बनाया मैंने दो हो अब आगे आओ देखो इसमें जो है और देखिये जरा इसकी एक खास बात और क्या है देखिये जरा इसमें जो है अभी दो और बना रहे हैं यहां देखो जरा यह जो है निकला हुआ है इस ट्रक्चर यह इसको हम लोग बोलते हैं स्टेमिनल ट्यूब इसमें लगें स्टेमिनल उपर लगें कार्पेल इसको बना के दिखाते हैं आपको देखिये जरा यहां पे इस तरह का यह इस ट्रक्चर है यहां पे यह उपर की तरफ यहां पे इस जगे पे यह तुमारे पा Stamamens ये देखे जराइं ये हैं सारे के सारे इस तरह के ये Stamamens नहीं हैं ठीक है भाई ये देखे जराइ और इसकी खास बात है Malwesi Family का नाम M से है और हम लोग याद करेंगे M से चार वर्ड और Many Stamamens याद करेंगे अभी एक बता रहा है आपको M से मैंनी स्टेमिन फिर देखे जरा बच्चों हम लोग जो है ये जो पांच पतियां है इसमें ये देखे जरा इस तरह से ये पांच हमने और एक ये दो और बना दी ठीक है ना तो देखो भाई यहां पर जो है ये मामला है तुमारा इधार देखो भाई ये है तुमारा स्ट यह देखिए जरह इस तरह से तो इसमें यही माई निकल के बाह़र आ रही ठीक है न Ooh I, इसका भी मैं सेक्शन कटिंग करके दिखाओंगा आपको यह मैं एक फ्लावर आपके सामने बना थे ठीक है न, और यह देखिए जरह, यह आपका इस तरह से यह flower बना दिये ठीक है अब देखो जड़ा इसकी labeling ये है तुम्हारा calyx ये है calyx ठीक और ये है तुम्हारा epicalyx ये है epicalyx और ये जो है बच्चों मेरे ये है कुरोला ठीक और ये नीचे की तरफ जो studental है इसका नाम है pedicil इसका नाम है pedicil ठीक है और ये हैं तुम्हारे stamens ये स्टैमें उपर सबसे उपर इस टैमें और ये सबसे उपर जो है ये कारपिल ठीक भई ये मामला हो गया flower का ठीक है अद देखो जड़ा बच्चों इसका जब हम ls काट के बनाएंगे तो वो कैसा बनेगा जड़ा उसको देखते आईए और उसी जब ls हम बनाएंगे तो उसी में हम आपको सारे करेक्टर लिख देंगे कैलिस करोला इंडोसियम गाइनेसियम यही आप से सवाल पूछे जाते हैं जादा तर ठीक आईए देखिए जड़ा यहां पर जो है हम लोग इस जगए पर देखिए जड़ा ध्यान दीजेगा जड़ा इसका ls की क्या खास बात है ls में जो है यह जो नीचे का structure है यह ओबरी ध्यान देना जड़ा यह ओबरी और इसमें जो है यहां पर यह मैंने देखिए green color से structure बनाए है ग्रीन तो नहीं है color यह दूसरा color लेते हैं भाई अब इसमें green यह यह बेटा इसी से काम चलाओ देखो यह देखो जड़ा यह हमने इस तरह से यह बनाया यह कैलिक्स है ठीक और ऐसा ही कैलिक्स इधर यह बना और इसी सिक के साथ यह देखिए जड़ा यह ए पी कैलिक्स है यह बन गया ठीक अब देखो जड़ा यह मैं आपके सामने LS बना रहा हूँ और देखो भई एक पत्ती हमने यह बनाई ठीक देखो भई ठीक है और बच्चों इसी में जो है हमने LS बनाया हुआ है तो एक पत्ती यह बना दी बस तीन पत्ती बनाएंगे यह ल लाल वाली पत्तिया होती तो पांच है बनाई कितनी हमने तीन यह देखो यह पांच पत्तिया है लाल वाली बना कितनी रहा है तीन सामने से देखने में इस तरह से आएगा ठीक अब देखिए जरा देखी ना भाई एक में डुकना जरा ठीक अब आजाओ इधर देखो जरा यहां पर जो है यह तुम्हारा जो है अब यही चीज थोड़ा देखने वाली है यहां से यह स्टाइल है पढ़ा है हम लोगों ने और यह स्टाइल है और देखिना ज़रा बच्चों और यह स्टाइल है ध्यान देना भाई यहीं पर तुमको दो तीन बाते बतानी है उस सब क कुछ हम लोग डाइगराम के माद्ध हम से पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छे से जल्दी से समझ में आएगा ठीक है अब देखे जरा इसमें जो है यहां पे जरा गौर करिएगा यह पांच होती हैं बच्चों देखे जरा इस जगे पे यह आपके पांच कारपेल हैं इ और यहां पे जो यह इस जगे पे यह आपका जो है सबसे उपर यह है इस्टिग्मा देखे जरा डिस इस अ फीमेली पोड़क्रटि पाट एंड डिस इए इस दा इस्टिग्मा यह हो गया तो देखे सब यह हैं आपके कारपेल कितने पांच पंच पेंटा कारपेली यह है और ये है आखरी में ओवरी यहाँ पे ये एपिकैलिक्स से कैलिक्स से ग्रीन वाला मामला को रोला है ठीक है ना अब देखना जरा तुम्हें इंपोर्टेंट बात सुनना मेरी देखो तोड़ा सा आपको समझाने के लिए कलर चेंज कर दे रहे हैं यह मैं सोचिएगा यही कलर होता इसका ठीक है आप देखिए जरा यहाँ पे इसके किनारे किनारे हमने जो है यहाँ पर जो है इसमें जो है देखिए जरा गौर करिएगा यहाँ पे जो है यह देखिए जरा यह बहुत पतली सी एक मैंने जो ये लेयर बनाई हुई है आपको समझाने के लिए देखे साब ये ये नीचे तक आ गई ठीक और जरा तुम ये देखो जरा इस जगे से ऐसे ही बहुत पतली सी ये एक लेयर इसकी ये आ गई ठीक है ना बच्चों मेरे आब आओ जरा इधर देखो इसका बड़ा इंपॉर्टेंट कोश्चन एक आता है स्टेमिनल ट्यूब बनाई मैंने जो ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर बनाया हुआ है ये स्टेमिनल ट्यूब है ये सारे के सारे स्टेमिन के सारे के सारे फिलामिन्ट मिलकर एक बहुत बढ़ बढ़ या स्टेमिनल ट्यूब बनाते हैं इस इस अ यूनिक करेक्टर आप दा मालवेसी फैमिली ये मालवेसी फैमिली का यूनिक करेक्टर है स्टेमिनल ट्यूब स्टेमेंस यह देखे जरा यह बहुत सारे यहां पर स्टेमेंस यह भी इसका खास करेक्टर है इसमें जो स्टेमेंस बहुत पाए जाते हैं यह देखे साथ यह जो है यह स्टेमेंस हो गए और यह वाइट वाला जो स्ट्रक्चर है यह आपका स्टेमेंस ट्यूब है अभी मैं जगे पर इसमें यहां पर पाए जाते हैं ये देखे ज़रा इस जगे पर पाए जाते हैं ये ओबियूल है ओबरी है ओबरी के अंदर क्या होगा ओबियूल होंगे ये देखे ज़रा ये हमने इस तरह से इसमें ये ओबियूल बनाए ठीक भाई multi locular condition होती है इसमें अभी मैं एक डाइगराम और आपको बना के दिखाऊंगा multi locular ये देखे ज़रा ठीक अब आईए ये मामला हो गया तुम्हरा flower का LS of the flower अब हम लोग जो है इसके बारे में one by one ठीक है भाई one by one heading डालेंगे और one by one इसकी study करेंगे ठीक आईए देखे ज़रा सबसे पहले हमने ये लिखा हुआ यहाँ पर apicalis ठीक आईए ज़रा apicalis के बारे में आप से बात करें apicalis जो है मामला तुम्हारा apicalis का ध्यान देना ज़रा पहली बात तो ये होते हैं 5 to 7 एक पॉइंट ये पढ़ना है फिर देखिए दिस इस ए टाइप ओफ एक मिनट हाँ ए टाइप ओफ दिस इस ए टाइप ओफ ब्रैक्ट ये एक ब्रैक्ट का टाइप है ये देखे एpicalis ठीक फिर देखना ज़रा बच्चों यहां पर जो है ये जो डंठल है इसकी इसकी डंठल ये जो है इसका नाम है पैडिसिल ये देखिए साब ये पैडिसिल है और अगर ये तुमारी जो है पैडिसिल पैडिसिल प्रिजेंट है ठीक है भाई ये पैडिसिल अगर प्रिजेंट है तो इसको बोलते है पैडिसिल और अगर आप सेंट है तो इसको बोलेंगे सेसाइल ठीक है ना तो ये तो मालमी है आपको खैदे मार्फॉल जीम पढ़के आए छोड़िए अब देखे जरा और आगे आईए जरा देखो भाई यहां देखे जरा ऐसे हम लोग को पढ़ना है ये देखे साथ ये है कैलिक्स औ ऑर थोड़ा ऊपर लिखते है जरा देखे जरा यहे देखिय जरा कैलिक्स ठीक है एक मिनट यह देखे जरा यह है कैलिक्स के बारे में लिखे है आप जरा देखिएगँ कि पहली बात तो यह होते हैं फाइफ पेंटरी मेरस फ्लावर है फाइफ होने होना है फाइफ सेपल16 यह हैं minor फाइफ सेपल стр content यह होगया ळफ्रिक अच्छ यह सारे के सारे चौिött होते अब बताओ फूजड है तो क्या बोलेंगे गैमो क्या बोलेंगे बताओ गैमो सेपलस क्या बोलेंगे गैमो सेपलस फ्यूजने सारे और सुनिए वालवेट एस्टाइवेशन वालवेट एस्टाइवेशन का मतलब बताओ जब किनारे आपस में टच कर रहे हूँ तो उसे क्या बोलेंगे बताओ वालवेट वालवेट एस्टाइवेशन वालवेट एस्टाइवेशन ठीक भई एक बात ये हो गई ये मामला हो गया सैपल्स का ठीक है ना कैलिक्स हो गया अब आईए जरा हम बात करें आप से कुरॉला की इधर भी हम जाएं अगर पीछे वाली स्लाइड में ये देखे साब ये कैलिक्स है ठीक है ना हम लोगों ने पढ़ा था ये कैलिक्स है तो ये देखे सारे के सारे फ्यूज है आप देखे जरा ये फ्लावर देखे साब ये एपी कैलिक्स है और ये कैलिक्स है ये कैलिक्स है सारे के सारे फ्यूज कर गए है किनारा एक दूसरे को टच कर रहा है तो क्या होगे अब बताओ गैमोसे पलस ठीक है ना अब आईए जरा आगे आती है जरा देखो भई इसमें आजाओ देखो भई यहां पर यह देखे जरा यह है कोरोला देखे जरा बच्चो यह है कोरोला ठीक है ना अब जाईए जरा इसके बारे में बात करें आप से देखे जरा यह है तुमारे फाइफ पैटल्स फाइफ पैटल्स ठीक अच्छा अब इसमें देखो जरा क्या खास बात है यह वैसे तो यह फ्री है ठीक है ना लेकिन नीचे आते हैं तो ये fused कर जाते हैं तो हम लोग क्या लिखेंगी fused at the base ठीक है ना पैटल जो है तुमारे ये जो है fused होते हैं बच्चो fused fused at the base at the base ठीक है ना अब आओ जरा एक और important बात बता हैं तुमको देखो ये flower जो है आप देखिए जरा इस flower में इस flower में एक किनारा एक पत्ती का अंदर और एक किनारा एक पत्ती का इसमें बाहर होता है कोई भी पत्ती आप पकड़ लीजिए ध्यान से देखें अगर तो जैसे ये वाली पत्ती है आप देखें जरा इस पत्ती का एक किनारा जो है देखो ये पत्ती है एक किनारा इसका बाहर है एक किनारा अंदर है हर पत्ती का एक किनारा बाहर और एक किनारा अंदर है इस तरह का जो अरेजमेंट होता है उसको हम लोग बोलते हैं ट्यू स्टेट इस तरह का जो अरेजमेंट होता है उसको बोलते हैं ट्यू स्टेट एस्टाइवेशन क्या बोलते हैं बताओ टिव स्टेट एस्टाइवेशन ठीक है भाई आईये जरा और बात करें आप से देखो भाई ये है तुम्हारा मामला कुरोला का हो गया कैलिक्स हो गया अब देखो जरा ये हैं तुम्हारे सारे के सारे Androceum ठीक है ना Group of हम लोगों ने पढ़ाए Group of the Stamen क्या कहनााते Androceum ठीक है ना ये देखिये जरा Androceum अब देखिये Androceum में हम लोग क्या पढ़ेंगे वो देखिये जरा Androceum में बच्चों पढ़ेंगे Many Stamens पहला पुइंट बड़ा important point है भाई many stamen ठीक है न एक बात दूसरी बात तुमको मैंने क्या बताया था M से याद करना M से मालवेजी और खास character हो सारे के सारे filament fuse करके एक bundle बनाते है तो क्या कहलाएगा monodalphas एक बात सारे के सारे filament मिलकर all filaments देखे जरा मैं छोटा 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 लिखना हूँ all filaments all filaments all filaments are are fused are fused to form to form to form a steminal tube या खास character है इसका to form a steminal a steminal tube a steminal tube ठीक that is called इसी वज़े से इसको कहते है mono adolphus इसको हम लोग कहते है mono a delphus ठीक है भाई mono adolphus यह देखे जराब एक point यह हो गया many stamen mono adolphus और इसमें पाई जाती है एक condition और that is the monothecus क्या होता है बताओ monothecus इतने पॉइंट जरा नोट करिए ठीक भाई monodolphus monothecus ठीक है और इसमें जो है endosium में many stamen fuse और steminal tube epipetalus एक point रहे गया भाई देखे जराब इसमें epipetalus condition पाई जाती है यह तो बहुत important point है भाई देखे साथ epipetalus ठीक है न epipetalus epipetalus condition पाई जाती है जब stamen जो होते हैं तुमारे किस से fuse कर जाएं पैटल से ठीक अब जरा तुम इधरा जाओ अब देखो भाई हम बात करेंगे आप से देखे जरा gyinesium यह देखे जरा gyinesium यह देखे gyinesium ठीक यह है gyinesium और gyinesium कितने दिख रहे हैं तुमको पांच कितने दिख रहे हैं बताओ पांच ठीक लिखो जरा यहाँ पे पहला point pentacarpalric यह हैं तुमारे pentacarpalric ठीक फिर देखे जरा pentacarpalric syncarpus सारे के सारे क्या कर जाते हैं बताओ fuse कर जाते हैं तो यह क्या हो गए बताओ syncarpus ठीक है न और यह जो होते हैं तुमारे pentacarpalric syncarpus और multilocular ठीक है न multilocular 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 and exile placentation and exile and exile placentation यह देखे जरा exile placentation ठीक भाई तो यह हम लोगों को इसमें पढ़ना है pentacarpalric एक पॉइंट ओ देखो भाई इसमें pentacarpalric syncarpus multilocular and superior ओबरी कैसी होती बताओ superior ओबरी ठीक है न यह देखे जराओ यह तुमको जो है 4 point 4 point तुमको इसमें पढ़ने तो देखो हमने तुमको लगभग लगभग आदी family बता दी ठीक है भाई आदी family हम लोग अगले episode में दूसरा इसका जो second part वीडियो बनाएंगे तो आदी family बहाँ बता देंगे तो यह तुम्हारा main है यह जो मैंने तुम्हारे सामने चीज रखी है यह इसका main मामला है फिर से देख लो epicalis, calis, corolla, endosium और gyinesium इतना तो तुमको जरूरी पहना है यह फ्लावर के पार्स है फाइब सेपल्स, gamo sapelis, volvate stivation फाइब पेटल्स, fused and on the at the base and distraid stivation याद रखना जरा ठीक फिर देखो जरा many stamen filaments are fused to form steminal tube, monodalpas, monothecas और epipetalus इधर देखो जरा, इस साइड देखो यहाँ पे gyinesium, pentacarpolis, syncarpus, multilocular and exile placentation, superior ovary अब मैं इसके बाद और अंदर चलके इसके structure जो flow diagram है, fruit है, इनके बारे में आप से discuss करेंगे, तो आप पहले इतना पाल दीजे, इसके बाद हम next आपको part में, इसके आगे के बारे में आपको बताएगे, thank you बच्चो